आज बात करेंगे समूह के नाम पर, ये समूह बनाकर महिलाओं को ठगी कर रहे हैं लोग, महिलाओं को बेवकूफ़ बना रहे हैं लोग, इसके ऊपर बात करेंगे। और ये सामने जो फ्रंट पे दिख रहा है आपको लोन वाला और अनोखा देवी, ये जनवरी महीने की बात है, इसलिए इनका फ़ोटो मैं दिखा रहा हूँ कि ये लोन वाले के साथ अनोखा देवी भाग गई। अब बताइए, घर परिवार को उजाड़ना इनका पहला काम है, बसना तो नहीं, उजाड़ना इनका काम है। लोगों के साथ ठगी करते हुए Kamal finance private limited Madhubani के जो मैनेजर साहब थे वो धराए। नमस्कार, मैं हूं अखिलेश और स्वागत है आप सभी का NAVRATTNA NEWS में। अगर आप लोग NAVRATTNA NEWS को पहली बार फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फॉलो और शेयर ज़रूर करें। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ये सूचना, ये न्यूज़ लोगों तक पहुंच सके। अब ये जो कमल फाइनेंस प्राइवेट लिमिटेड है, ये मधुबनी शाखा की बात है। ये बीते दिन कल बहुत सारे लोग, लोगों का हुजूम वहाँ रहा, लोग और बहुत सारे मीडिया वाले भी वहाँ एकत्रित हुए। उसके बाद ये कमल फाइनेंस के जो प्राइवेट लिमिटेड के जो मैनेजर साहब थे वो बहुत सारे महिलाओं का भीड़ वहाँ लगा हुआ था। ये पिक्चर में दिख रहे हैं, ये मैनेजर हैं, ये है कमल फाइनेंस के मैनेजर। और इन्होंने उनतीस सौ रुपया, अब देखिए कितनी मतलब, अ, बड़ी बात है, ये लोगों का, महिलाओं का समूह बना करके उनतीस सौ रुपया ये लोगों से कहते थे कि उनतीस सौ रुपये तुम जमा करो इंश्योरेंस के नाम पर, इस और इधर उधर फाइल चार्ज के नाम पर, और तुम्हें मिलेंगे साठ हज़ार। अब बताइए कि उनतीस सौ रुपया के नाम पर ये साठ हज़ार मिलेंगे। जब लोगों ने इनके पीछे कुछ लोग पड़ गए और मीडिया वाले जब वहाँ पहुँचे तो उनके खबर के मुताबिक इनका ये सारा चीज़ फर्जी था। ये एक भी ना तो इनका ऑफिस सही था, लीगल था, और ना तो ये लीगल थे, ना कार था, ये सभी लोग फर्जी थे। और ये अनोखा देवी की कहानी तो मैंने आपको बताया ही है कि ये लोन वाले के, इनकी सास का कहना है, सोशल मीडिया पर भी इनका खबर चला, इनकी सास है फोटो में, तस्वीर में दिख रहा है, और ये लोन वाले हैं और ये अनोखा देवी है जो इनके साथ भाग गई। अब ये घर परिवार लोग जो मर्द होते हैं वो तो ड्यूटी पर चले जाते हैं, काम करने चले जाते हैं, घर में बस जाती है महिला। और ये महिलाओं के जो समूह होता है, समूह के नाम पर ये घर से बाहर जाती है और फिर ऐसे ऐसे लोगों के साथ ये घिनौना कुकृत्य करके चली जाती है। अब सामने आता है ये कमल फाइनेंस की बात। अब सोचिए, सोचने की बात है कि अगर पाँच सौ लोगों, सौ लोग प्रतिदिन इनसे मिलने आता था, महिलाएं दस दस की समूह होता है, दस गांवों में ये लोग समूह बना लेते हैं और सभी से उनतीस सौ रुपया और पाँच दिन, चूँकि ऐसा मीडिया वालों का कहना है, ऐसे newssocialmedia पर खबर चल रही है जो वायरल वीडियो है उसमें बताया जा रहा है कि पीछे भी कई सारे जगह ऐसे फाइनेंस के उद्भेदन हुआ है जिसमें ये लोग पकड़े गए हैं। अब बताइए कि 500 लोगों महिलाओं से अगर उनतीस सौ रुपये लेकर के ये पाँच दिन की इनकी कुल कमाई चौदह लाख पचास हज़ार, सोचिए कितनी बड़ी रकम है, चौदह लाख पचास हज़ार रुपया ये लोग पाँच दिन में समेट लेते हैं और फिर वहाँ से गोली हो जाते हैं। उनतीस सौ रुपया कितने आसान तरीके से बताते हैं कि उनतीस सौ रुपया पहले तो ये लोग महिलाओं का ग्रुप बनाते हैं, जैसे ही महिलाओं का ग्रुप बन जाता है फिर ये लोग कहते हैं कि उनतीस सौ रुपया पर हर महिलाओं को कहते हैं कि उनतीस सौ रुपया आपको देना है और इस उनतीस सौ के बदले आपको साठ हज़ार रुपया मिलेंगे। साठ हज़ार रुपया के नाम पर महिलाओं से उनतीस सौ रुपया ले लेते हैं, फाइल चार्ज के नाम पर, इंश्योरेंस के नाम पर ले लेते हैं और जब इनके पास दो चार सौ पाँच सौ फॉर्म इकट्ठे हो जाता है फिर ये लोग वहाँ से फरार हो जाते हैं। ना तो इनकी कंपनी दिखाई देती है ना इनका बोर्ड दिखाई देती है, कोई नहीं। ये फिलहाल Kamal finance private limited Madhubani का मामला है जो ये मधुबनी में हुआ है और ये इनका उद्भेदन हुआ है। ये उनके मैनेजर थे, इनके पास ना आईडी कार्ड था, कुछ नहीं था। अब आप लोगों से हमारी ये गुजारिश है कि आप सभी लोग ये ये लोन वालों पर तो स्पेशल ध्यान रखिए। ये गांव में जैसे ही घुसते हैं, ये महिलाओं के बीच बैठते हैं, ये क्या करते हैं, नहीं करते हैं, क्या बातें करते हैं, इस पर जो लोकल जनप्रतिनिधि हैं उनका भी ध्यान इसके तरफ आकर आकृष्ट होना चाहिए कि आखिर ये लोग समूह बना करके कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे समाज को बरगला रहे हैं, हमारे समाज को ठगी का शिकार बना रहे हैं। बहुत सारे परिवार को ये उजाड़ देते हैं, घर परिवार को उजाड़ देते हैं, बहुत सारे बाल बच्चे को अनाथ कर देते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी परिवार को ये बर्बाद कर देते हैं। इन पर खास और पैनी नज़र रखने की ज़रूरत है। और आप सभी जो भी माताएं हैं जो इसमें जुड़ते हैं, जो भी महिलाएं हैं जो इसमें जुड़ते हैं लोन में, समूह में, ये सारी चीज़ों में इन लोगों पर खास नज़र रखें, क्योंकि ये ठगी का एक बड़ा ही आ, मतलब ठगी का गिरोह चलता रहता है जो आप लोगों को ठगी का शिकार बनाता है। और आप लोग इसे सतर्क रहें। इस न्यूज़ को बनाने का हमारा यही उद्देश्य था कि आप लोग सतर्क रहें और सुरक्षित रहें।